हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है नबील। इस वीडियो में आपको Vivo T2x 5G smartphone के टॉप 60, जी हाँ दोस्तों, 60 से ज़्यादा tips and tricks, interesting hidden features बताऊंगा, ताकि आप इस वीडियो को देखकर अपने स्मार्टफोन को बहुत ही इंटरेस्टिंग और कमाल धमाल तरीके से यूज़ कर सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट पर क्लिक करके कोई भी एक स्मार्टफोन की प्राइस पर ज़रूर क्लिक करना। सबसे पहले फीचर की बात करते हैं दोस्तों, आप इस फोन में दो दो एप्लीकेशन को एक ही फ़ोन में एक ही वक्त में एक ही स्क्रीन में यूज़ करना चाहते हैं तो एक एप्लीकेशन ओपन करके थ्री फिंगर को ऊपर लेकर जाएंगे तो नीचे एक और स्क्रीन निकल कर आएगा, तो आप दूसरा कोई भी एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन करके कुछ इस तरह से यूज़ कर सकते हैं और ऊपर वाला ऐप नीचे, नीचे वाला ऊपर, इस तरह से ये भी आप कर सकते हैं और इसको ड्रैग करके नीचे छोड़ेंगे तो ये चला जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए अब मान लो आप दो एप्लीकेशंस के बीच में काम कर रहे हैं, एक एप्लीकेशन ये है और दूसरा एप्लीकेशन ये, तो आपको उस पहले वाले एप्लीकेशन में जाने के लिए इस मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है और वापस से उसी एप्लीकेशन में जाने के लिए इसी मेनू बटन पर डबल क्लिक करना है। अगले फीचर की बात करने के लिए आप इस फोन में स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो थ्री फिंगर को नीचे लेकर आना, गॉट it पर दो बार क्लिक करना है। उसके बाद से आप जब भी थ्री फिंगर को नीचे लेकर आते हैं स्क्रीनशॉट लग जाता है। इसके अलावा वॉल्यूम माइनस बटन और पावर बटन पर आप एक साथ इस तरह से प्रेस करते हैं तो भी स्क्रीनशॉट लग जाता है। अगर आपको लॉन्ग स्क्रीनशॉट लेना है ऊपर से लेकर नीचे तक तो सबसे पहले हम कैसे भी स्क्रीनशॉट लेंगे, उसके बाद लॉन्ग स्क्रीनशॉट के ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको कहाँ तक चाहिए लॉन्ग स्क्रीनशॉट, इस तरह से आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो ये लॉन्ग स्क्रीनशॉट ये लग जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए यहाँ पर जैसे हम मेनू बटन पर क्लिक करते हैं तो ये भी फिलहाल इस स्टाइल में आ रहे हैं, एप्लीकेशन कुछ इस तरह से दिख रहे हैं। आप इस पर क्लिक करके कुछ इस स्टाइल में भी इसको लेकर आ सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है दोस्तों इस फोन के सेटिंग्स में, आपको आना है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस में। यहाँ पर है दोस्तों आई प्रोटेक्शन, ये ऑफ है तो इसको ऑन कर लेना। ये डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से हो जाता है। इसके ऊपर आप क्लिक करके इसकी कैपेसिटी को बढ़ा सकते हैं, कम भी कर सकते हैं। ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आप इसको ऑफ करके यूज़ करते हैं अपने स्मार्टफोन को रात में, तो आपकी आंखों में ब्लू लाइट्स जाते हैं। आपकी आंखों में ब्लू लाइट्स जाने से आपको नींद नहीं आती, आपकी नींद खराब होती है रात की। आप इसको ऑन करेंगे तो ब्लू लाइट्स फिल्टर होते हैं, आपकी आंखों में ब्लू लाइट्स नहीं जाते। आपकी आंखों में ब्लू लाइट्स नहीं जाएंगे तो आपको रात में नींद आएगी, आपकी नींद खराब नहीं होगी, आपकी सेहत के लिए ये अच्छा है, इसको ज़रूर ऑन करना। नहीं तो इसको आप ऑफ करके शेड्यूल पर सेट कर सकते हैं इसको। अब जैसे आप शेड्यूल पर सेट करते हैं तो जैसे रात होती है ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है, जैसे सुबह होती है ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। ये फीचर ये शेड्यूल पर इसको सेट कर लेना। एक स्टेप बैक आने के बाद यहाँ पर है डार्क थीम, आप इसको ऑन करेंगे तो डिस्प्ले का कलर कुछ इस तरह से पूरा ब्लैक ब्लैक सा हो जाएगा, तो आपकी आंखों को इफेक्ट भी नहीं पड़ता स्क्रीन का और बैटरी भी कम कंज्यूम होती है। आप इसको एनी टाइम ऑन करके यूज़ करना। मैं थोड़ी देर के लिए ऑफ करता हूँ वीडियो रिकॉर्डिंग करने के लिए। नीचे आने के बाद आपको स्क्रीन टाइम आउट मिलता है, आप यहाँ पर मैक्सिमम तीस मिनट तक कर सकते हैं। आपने एक मिनट कर लिया तो आपने फ़ोन को यूज़ करना बंद कर दिया है, लेकिन स्क्रीन ऑन है तो एक मिनट के बाद में ऑटोमेटिक डिस्प्ले ऑफ हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर है फॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज, इस setting में हम आएंगे। अगर आपकी आंख कमज़ोर है, आपको ठीक से नहीं दिखता, तो यहाँ से आप अपने फॉन्ट्स को बड़े कर सकते हैं। ये बाय डिफ़ॉल्ट तो इतने छोटे होते हैं, ये देख लीजिए, इतने छोटे रहने के बाद कुछ बारीक सा दिखता है, आपको अच्छे से नहीं दिखता। आप यहाँ पर बड़े करना चाहे कर सकते हैं अपने मर्जी के हिसाब से। और बैक आने के बाद इसी डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस setting में आने के बाद नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है फॉन्ट स्टाइल। यहाँ पर टिक करेंगे, दोनों को एग्री करेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लासिक फॉन्ट्स भी आपको मिलते हैं, यहाँ पर ये अप्लाई करना चाहिए, ये अप्लाई करके आप सेट करके यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा डाउनलोड मोर पर क्लिक करके और भी स्टाइलिश वाले फॉन्ट्स आप डाउनलोड करके सेट कर सकते हैं। आपके पूरे फ़ोन के फॉन्ट्स ही चेंज हो जाएंगे। आते हैं दोस्तों एक step back, display and brightness setting में आने के बाद नीचे आने के बाद स्टेटस बार में आना है, यहाँ पर नोटिफिकेशन मेथड में आना है। आप यहाँ पर नंबर्स करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशंस आते हैं तो यहाँ पर क्वांटिटी बताएगा ऊपर। और इसके अलावा आप यहाँ पर करेंगे आइकन तो आपको कौन कौन से एप्लीकेशन से नोटिफिकेशंस आए हैं उनके आइकन यहाँ पर आपको दिखेंगे। उसके बाद display real time network speed, इसको ऑन करेंगे तो आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, वाईफाई से हो या सिम कार्ड से हो, आप इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं तो आपकी इंटरनेट की स्पीड कितना है, कितने एमबीपीएस, कितने केबीपीएस है, यहाँ पर आपको ऊपर बताएगा। इसके बाद बैटरी परसेंटेज को भी ऑन कर सकते हैं बैटरी परसेंटेज देखने के लिए। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है दोस्तों आपको इस फोन के नोटिफिकेशन पैनल में। आप इस फोन में वाईफाई और हॉटस्पॉट एक साथ यूज़ कर सकते हैं ताकि आप अपने वाईफाई का इंटरनेट हॉटस्पॉट के जरिए किसी और को शेयर कर सके बिना उस फोन में अपने वाईफाई का पासवर्ड डाले। इसके अलावा कमाल का फीचर ये है दोस्तों, यहाँ पर एस कैप्चर बोलकर मिलता है, यहाँ पर आप इसमें लॉन्ग स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। और इसके अलावा रिकॉर्ड एनिमेशन, मतलब आप रीसाइज करके अपने हिसाब से कितना आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहे उतना रीसाइज कर लेना और स्टार्ट करना। आप फ़ोन को यूज़ कर रहे हैं लेकिन जितना ये बॉक्स आपको दिख रहा है इतना ही स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रहा है, बाकी का स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं होगा। यहाँ से बंद भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसी एस कैप्चर में हम देखें और क्या मिलता है यहाँ पर, और भी फनी स्क्रीनशॉट भी आप यहाँ पर ले सकते हैं। यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर आप अलग अलग शेप में स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जिस शेप में आपको स्क्रीनशॉट चाहिए। इसके अलावा देखें तो और आप इसी एस कैप्चर में जैसे आते हैं तो आप यहाँ पर रीसाइज करके अपने हिसाब से स्क्रीनशॉट ले सकते हैं भी। इतना आपको स्क्रीनशॉट लेना है बस, तो यहाँ पर सेव बटन पर क्लिक करेंगे तो इतना ये स्क्रीनशॉट लग जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए नोटिफिकेशन पैनल में आकर स्लाइड करके आना है। यहाँ पर रिकॉर्ड स्क्रीन, मतलब यहाँ से आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करना चाहे स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। एक्स्ट्रा ऐप वगैरह आपको लेने की ज़रूरत नहीं। सबसे पहले इसकी क्वालिटी वगैरह यहाँ पर सेट कर लेना, इसके सेटिंग्स कर लेना, उसके बाद आप स्टार्ट करेंगे स्क्रीन रिकॉर्डिंग को तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग होना शुरू हो जाएगा। यहाँ से इसको आप बंद भी कर सकते हैं। इसके अलावा इसी नोटिफिकेशन पैनल में आने के बाद यहाँ पर मिलता है डू नॉट डिस्टर्ब. आप इसको ऑन करेंगे तो आपको कॉल मैसेज कुछ भी आते हैं आपको पता ही नहीं चलेगा, क्योंकि आपका स्मार्टफोन वाइब्रेट भी नहीं करता और फ़ोन की रिंगटोन भी नहीं बजती। आप मीटिंग में वगैरह रहते हैं तो इसको यूज़ कर सकते हैं।
इसके अलावा इसी नोटिफिकेशन पैनल में हम देखें तो यहाँ पर पेंसिल पर क्लिक करना है आपको और नीचे यहाँ पर बहुत सारे बटन्स मिलते हैं, हमको ड्रैग करके ऊपर लेना होता है। मिनी स्क्रीन मोड इसको ले लेता हूँ ऊपर, इसके अलावा एक्स्ट्रा डिम इसको ले लेता हूँ ऊपर, इसके अलावा बेड टाइम मोड इसको ले लेता हूँ ऊपर और फोकस मोड इसको भी ले लेता हूँ ऊपर। यहाँ पर ये है मिनी स्क्रीन मोड को आप ऑन करके इतना छोटा कर सकते हैं, स्क्रीन को छोटा करके यूज़ कर सकते हैं, इस पर क्लिक करके वापस से बड़ा भी कर सकते हैं। इसके अलावा हमने लिया था यहाँ पर एक्स्ट्रा डिम, मतलब आपने ब्राइटनेस को पूरा कम कर लिया है लेकिन और आप कम करना चाहते हैं तो एक्स्ट्रा डिम को हम ऑन करेंगे तो ब्राइटनेस और भी कम होता है। इसके अलावा फोकस मोड यहाँ से हम इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से आएंगे, शो ऑल ऐप्स पर हम क्लिक करके यहाँ पर मतलब कौन से एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन भी हमको यहाँ पर ना आए और वो एप्लीकेशन ओपन भी ना हो, ऐसे किस एप्लीकेशन के साथ आप करना चाहते हैं उन एप्लीकेशन को सेलेक्ट कर लेना। आपने कर लिया, यहाँ से हम अभी टर्न ऑन नाउ करेंगे तो अभी हमको यहाँ पर नोटिफिकेशन भी नहीं आएंगे उन एप्लीकेशन के और वो एप्लीकेशन ओपन भी नहीं होंगे, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो जैसे मैं इस फोकस मोड को ऑफ करता हूँ तो हमको इसके नोटिफिकेशंस भी आएंगे यहाँ पर और ये एप्लीकेशन ओपन करूँगा तो ओपन भी होंगे। अगली बार से यूज़ करना है तो इतना सारा सेटअप करने की ज़रूरत नहीं है, एक बार हम ऑन करेंगे तो ऑन हो जाएगा। और एप्लीकेशंस आप इसमें ऐड करके रखना चाहते हैं तो यहाँ पर इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करना, यहाँ पर और भी एप्लीकेशंस आप यहाँ पर ऐड करके इसमें रख सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आना है दोस्तों इस फोन के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर डायनामिक इफेक्ट्स में आना है। यहाँ पर आपको मिलता है एम्बिएंट लाइट इफेक्ट, यहाँ से इसको ऑन करना, कस्टम टाइम को ऑफ करना, उसके बाद इनकमिंग कॉल्स मतलब light effect for incoming calls, मतलब कॉल आने के बाद एयर लाइटिंग कैसा लगना चाहिए वो कलर आप वो इफेक्ट आप यहाँ पर रख सकते हैं। मैं कॉल के लिए इसको अप्लाई कर लेता हूँ, कर लिया। अभी कॉल आने के बाद यही इफेक्ट आता है, काफ़ी कमाल का दिखता है इससे स्मार्टफोन। और एक स्टेप बैक आने के बाद नीचे आने के बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन को ऑन रहने देना है और नोटिफिकेशन ऐप्स मतलब कौन से एप्लीकेशन से नोटिफिकेशन आने के बाद वो एयर लाइटिंग लगना चाहिए उन एप्लीकेशन को यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे। हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया। और नोटिफिकेशन के लिए आप डिफरेंट लाइट रख सकते हैं, लाइट इफेक्ट फॉर नोटिफिकेशन मतलब यहाँ पर नोटिफिकेशन के लिए मैं इसको अप्लाई कर लेता हूँ इस कलर को। तो हमने यहाँ पर जो नोटिफिकेशन के लिए सेट किया कलर, वो कलर आएगा नोटिफिकेशन के लिए और कॉल के लिए जो इफेक्ट हमने सेलेक्ट किया है वो इफेक्ट कॉल के लिए आएगा, अलग अलग आएगा दोनों के लिए। एक स्टेप बैक आने के बाद यहाँ पर आपको मिलता है फेस रिकॉग्निशन एनिमेशन, मतलब आपने फेस लॉक सेट करके रखा है तो लॉक स्क्रीन पर एक तरह से ताला बताता है, वो ताला निकाल कर कोई भी एक आइकन आप यहाँ पर सेट करके रख सकते हैं। आते हैं एक स्टेप बैक, यहाँ पर चार्जिंग एनिमेशन, मतलब आप चार्जिंग लगाते हैं फ़ोन को तो लॉक स्क्रीन पर इस तरह से एनिमेशन बताता है, वो एनिमेशन के स्टाइल को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, वो इफेक्ट के स्टाइल को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। और बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है यूएसबी एनिमेशन, मतलब आप जैसे यूएसबी लगाते हैं तो एक इफेक्ट आता है, वो इफेक्ट को आप चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा स्क्रीन ऑन ऑफ इफेक्ट भी आप यहाँ पर रख सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए हम आएंगे सेटिंग्स में और आएंगे नीचे शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी में आएंगे, यहाँ पर आएंगे स्मार्ट मोशन में और यहाँ पर shake to turn on the flash light, इसको हम ऑन करेंगे तो आप होम स्क्रीन पर रहकर दो बार शेक करते हैं स्मार्टफोन को तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर स्मार्ट कॉलिंग को हम इस setting में आकर स्मार्ट आंसर को ऑन करेंगे। जैसे आपको कॉल आता है तो जैसे आप कान के पास लेकर जाते हैं फ़ोन को तो ऑटोमेटिक कॉल रिसीव हो जाता है। इसके बाद स्मार्ट स्विच को आप ऑन करेंगे तो अब मान लो आप कॉल पर बात कर रहे हैं तो जैसे कान के पास से आप फ़ोन को निकालते हैं तो ये आउट स्पीकर पर आपका कॉल कन्वर्ट हो जाएगा, इस एयर स्पीकर में कॉल नहीं रहेगा। आते हैं इसके बाद नीचे स्मार्ट म्यूट है, इसको हम ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको कॉल आ रहा है तो जैसे आप फ्लिप करते हैं फ़ोन को तो रिंगटोन बजना बंद हो जाएगा, कॉल म्यूट हो जाएगा। इसके बाद आप इस setting को ऑन करेंगे तो, तो जैसे आपको कॉल आता है ऊपर लेकर जाएंगे हाथ इस तरह से तो कॉल रिसीव वगैरह हो जाता है, कॉल रिसीव हो जाता है। एक स्टेप बैक आने के बाद आपको यहाँ पर मिलता है स्मार्ट वेक, आपको इस setting में आना है, यहाँ पर इन दोनों सेटिंग्स को ऑन करना है। इसके अलावा और भी शॉर्टकट्स हैं, ये दो बताऊंगा आपको मैं ये क्या है। तो चलिए जैसे आप नीचे लेकर आते हैं उंगली, ये कैमरा ऐप ओपन हो जाता है। जैसे आप ऊपर लेकर जाते हैं उंगली तो स्मार्टफोन अनलॉक होता है, ये यूज़ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको सेटिंग्स में आकर नीचे आकर शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी में आकर स्मार्ट मोशन में आकर स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ में आना है। रेस टू वेक को आप ऑन करेंगे। अब मान लो आप लॉक करके रखें कहीं भी फ़ोन को, तो जैसे फ़ोन को उठाकर हाथ में लेते हैं तो ऑटोमेटिक स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद डबल टैप टू वेक, आप इसको ऑन करेंगे तो अब मान लो आप लॉक करके रखें फ़ोन को, स्क्रीन पर डबल टैप करेंगे तो स्क्रीन ऑन हो जाता है। उसके बाद double tap to turn off, इसको आप ऑन करेंगे तो अब मान लो आपको लॉक करके रखना है फ़ोन को, तो होम स्क्रीन पर जहां पर भी आपको खाली जगह दिखता है वहां पर डबल टैप करना है, लॉक हो जाता है। अगले फीचर की बात करने के लिए इस फोन पर क्लिक करके थ्री डॉट पर क्लिक करके सेटिंग्स में आना है और कॉलर आईडी एंड स्पैम इन setting में आकर इन दोनों सेटिंग्स को ऑन करना। आपको जो भी कॉल आते हैं वो वेरीफाई होकर आएंगे, स्पैम कॉल वगैरह आते हैं तो आपको पता चलेगा। बैक आने के बाद आपको ब्लॉकेड नंबर्स में आना है, अननोन को ऑन करना है तो जो नंबर आपकी फ़ोन में सेव नहीं है उन नंबर से आपको कॉल ही नहीं आएगा। ये लेडीज़ के लिए यूज़फुल फीचर हो सकता है, जो कॉल आपको आए वो नंबर सेव करे। तो इसके अलावा यहाँ पर इसको आप ऑफ करके ऐड ए नंबर पर क्लिक करके यहाँ पर यहाँ पर जो भी नंबर आप डायल करके यहाँ पर ब्लॉक पर क्लिक करेंगे वो नंबर ब्लैक लिस्ट में पड़ जाता है। यहाँ से ब्लैक लिस्ट से इसको आप निकाल भी सकते हैं। एक स्टेप बैक आने के बाद और आना है इस तरह से नीचे, यहाँ पर कॉलर आईडी अनाउंसमेंट में आना है, अनाउंस कॉलर आईडी पर क्लिक करके इसको ऑलवेज कर सकते हैं। अब मान लो आपको कॉल आ रहा है तो जो आपको कॉल आ रहा है वो किस नाम से सेट है नंबर, वो नाम आपको इस स्पीकर में सुनाई देगा। अगले फीचर की बात करने के लिए आपको आई मैनेजर बोलकर एक एप्लीकेशन मिलता है। इस फोन में टिक करके एग्री होना, एक और बार टिक करके एग्री होना। उसके बाद यहाँ से आपको ऑप्टिमाइज़ करना है। आप जैसे ऑप्टिमाइज़ करते हैं तो आपका स्मार्टफोन और भी स्पीड चलता है। कभी-कभी आपका स्मार्टफोन लैग होता है तो आपको ऑप्टिमाइज़ करना है अपने स्मार्टफोन को स्पीड करने के लिए। इसको आप 100% होने तक कैंसिल मत करना, ये तो हो गया। उसके बाद बैक आना है और इसके अलावा सिक्योरिटी स्कैन भी आपको करना है, एग्री करना है इसको। एक एक एप्लीकेशन को स्कैन करता है दोस्तों, स्कैन करके बताता है कौन से एप्लीकेशन से आपके फ़ोन को रिस्क है, हैकिंग के रिलेटेड कोई भी एप्लीकेशन है क्या, वो यहाँ पर बताता है। देख सकते हैं एक एक एप्लीकेशन को स्कैन कर रहा है, तो ये कर लेना, इसको भी पूरा स्कैन कर लेना। इसके अलावा इसी ऐप मैनेजर को हम ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको टूल्स पर क्लिक करना है यहाँ पर। इसके बाद आप ऐप क्लोन पर क्लिक करके यहाँ पर जो एप्लीकेशंस आपको दिखते हैं उनको डुअल कर सकते हैं। यहाँ से हम इसको ऑन करेंगे तो दो हो जाते हैं फेसबुक, फ़ोनपे को यहाँ से ऑन करेंगे तो दो फ़ोनपे एप्लीकेशंस हो जाते हैं। इस तरह से आप डुअल अकाउंट्स यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर फ़ोन कूलिंग इस setting में आना, चेकिंग फ़ोन टेम्परेचर, मतलब आप टेम्परेचर भी यहाँ से चेक कर सकते हैं, कूल डाउन कर सकते हैं इसको। आ, ये देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर इसको कूल कर लेना। आपका स्मार्टफोन है ना हीट होता है तो आप इसको कर लेना, ये सारा setting कर लेना, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसे कर लेना, तो आपका स्मार्टफोन कूल हो जाएगा और बैटरी ख़राब नहीं होगी और स्मार्टफोन ब्लास्ट होने का चांस भी नहीं रहेगा। स्मार्टफोन ज़्यादा हीट होता है, हद से ज़्यादा हीट होता है तो स्मार्टफोन ब्लास्ट होने का चांस भी रहता है। ये पूरा होने तक इसको कैंसिल मत करना। अगले फीचर की बात करने के लिए आना है दोस्तों आपको इस फोन के सेटिंग्स में आने के बाद नीचे आना है। यहाँ पर आपको आना है लॉक स्क्रीन एंड वॉलपेपर में। यहाँ पर आपको मिलता है थीम, मतलब कोई भी आप थीम डाउनलोड करके रखना चाहते हैं तो डाउनलोड मोड पर क्लिक करके यहाँ पर और बहुत सारे आपको थीम्स मिलते हैं। जो आपको स्टाइल अच्छा लगता है, जो थीम अच्छा लगता है उसको आप डाउनलोड करके अप्लाई कर सकते हैं। आपके पूरे फ़ोन का सिस्टम ही, लुक ही चेंज होता है। एक स्टेप बैक आने के बाद इसी lock screen and wallpaper setting में आने के बाद यूआई कलर आपको यहाँ पर मिलता है। आपका जो यूआई है वो यूआई कलर आप चेंज कर सकते हैं। आपके पूरे फ़ोन का जो सिस्टम है उस सिस्टम का कलर चेंज होता है। और आता हूँ back, lock screen and wallpaper setting में आने के बाद लॉक स्क्रीन setting में आना है। यहाँ पर लॉक स्क्रीन पोस्टर में आना है। यहाँ पर लॉक स्क्रीन वाला वॉलपेपर भी फिलहाल तो बार बार चेंज हो रहा है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये बार बार चेंज नहीं होना चाहिए तो इसको ऑफ कर सकते हैं। ऑफ करेंगे तो लॉक स्क्रीन वाला वॉलपेपर एक ही रहेगा, बार बार चेंज नहीं होगा। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करना है, उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करना है आपको पहली बार आए हैं तो। उसके बाद आपको यहाँ पर होम सेटिंग्स पर क्लिक करना है, होम स्क्रीन स्टाइल पर क्लिक करके यहाँ पर आप स्टैंडर्ड करेंगे तो सारे एप्लीकेशंस आपको होम स्क्रीन पर ही मिलेंगे। ये ड्राइवर है, ड्राइवर मतलब इस तरह से ड्राइव करने के बाद एप्लीकेशंस आते हैं। स्टैंडर्ड मतलब सारे एप्लीकेशंस यहीं आते हैं होम स्क्रीन पर। अगले फीचर की बात करने के लिए दो उंगलियों से पिंच करके होम setting में आकर यहाँ पर add icons to home screen, ये क्या है आपको मैं बताऊंगा। अब मान लो आप कोई भी नया एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेते हैं तो यहाँ पर वो आ, सारे एप्लीकेशन में तो आ जाएगा, लेकिन यहाँ पर होम स्क्रीन पर भी आना चाहिए तो उस setting को ऑन कर लेना। अगले फीचर के लिए लॉन्ग प्रेस करते हैं या पिंच करेंगे तो भी चलेगा। होम setting में आना है, उसके बाद स्लाइडिंग इफेक्ट, मतलब आप इस तरह से स्लाइड करते हैं तो ये इफेक्ट आता है एक, ये इफेक्ट के स्टाइल को आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं किस तरह से ये इफेक्ट आए। अब ये देख सकते हैं ये इस स्टाइल में ये आ रहा है इफेक्ट। अगले फीचर की बात करने के लिए पिंच करके होम setting में आकर यहाँ पर rounded corners and size of icons, मतलब आपके जो एप्लीकेशंस हैं उनको आप बड़े छोटे कर सकते हैं यहाँ से, और यहाँ से आप इसको अलग अलग शेप में ला सकते हैं, गोल या स्क्वायर शेप में, जो आपको अच्छा लगे कर लेना। इसके बाद इसी सेटिंग्स में आपको नीचे आने के बाद मिलता है यहाँ पर लॉक लेआउट। आप इसको ऑन करेंगे, इनेबल करेंगे तो जो होम स्क्रीन वाले एप्लीकेशन जिस जगह पर हैं वो उसी जगह लॉक हो जाएंगे, अपनी अपनी जगह से हिलते ही नहीं। कभी कभी क्या होता है, ये एप्लीकेशन इधर, ये एप्लीकेशन इधर चले जाता है, ये प्रॉब्लम आपके साथ होती है, तो इस setting को ऑन कर लेना। इसके बाद लॉन्ग प्रेस करते हैं, होम setting में आते हैं, नीचे आने के बाद आपको swipe do not on home screen setting में आकर नोटिफिकेशन सेंटर पर इसको सेट कर लेना है। अभी आपको नोटिफिकेशन पैनल निकालना है तो ऊपर से खींचने की ज़रूरत नहीं, नीचे से बस इतना करेंगे निकल कर आता है। अगले फीचर के लिए यहाँ पर जो गूगल है, गूगल न्यूज़, ये नहीं आना चाहिए तो लॉन्ग प्रेस करते हैं, सेटिंग्स में आते हैं, नीचे गूगल डिस्कवर को हम ऑफ करेंगे तो अभी जो गूगल डिस्कवर था, गूगल न्यूज़, ये अभी नहीं आएगा। इसके बाद अगले फीचर के लिए पिंच करते हैं, होम setting में आते हैं, नीचे आते हैं, ऐप सजेशन बार, ये ऑफ है तो आप इसको ऑन करेंगे तो जो एप्लीकेशंस आप ज़्यादा यूज़ करते हैं यहाँ पर आपको ऊपर वो सजेस्ट करता है। अगले फीचर के लिए पिंच करते हैं, होम setting में आते हैं, नीचे आते हैं, ऐप आइकन बैजेस, इस setting में हम आएंगे, यहाँ पर है home screen app icon badge, इस setting में आपको आना है। आप यहाँ पर do not display करेंगे तो कोई भी ऐप से आपको नोटिफिकेशन आते हैं तो उस ऐप के ऊपर आपको कुछ भी नहीं दिखेगा, कुछ भी नोटिफिकेशन की निशानी नहीं दिखेगी। आप यहाँ पर करेंगे इसी setting में आकर डॉट, तो उस एप्लीकेशन के ऊपर एक डॉट बताएगा, वो डॉट को देखकर पहचानना पड़ेगा इस ऐप से नोटिफिकेशन आया है बोलकर। इसके बाद आप यहाँ पर करेंगे नंबर, तो क्वांटिटी बताएगा कितने नोटिफिकेशंस आपको आए हैं। अगले फीचर के लिए आपको आना है दोस्तों इस फ़ोन के सेटिंग्स में आपको आना है। अभी इस तरह से नीचे आने के बाद नोटिफिकेशंस में, उसके बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन हिस्ट्री में आना है, यहाँ से इसको ऑन करना है। अब मान लो आपको जो जो नोटिफिकेशंस आते हैं यहाँ पर वो यहाँ पर दिखेंगे आपको, बाद में आप आकर देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिखेंगे, आपने गलती से क्लियर भी किया तो यहाँ पर आपको वो दिखेंगे। कमाल का एक और बेनिफिट ये है इस फीचर का, आपको व्हाट्सएप पर कोई भी मैसेज करके एवरीवन डिलीट करता है तो वो भी आपको यहाँ पर दिखेगा। बस डेटा ऑन रहना चाहिए आपका, डेटा ऑन है तो यहाँ पर नोटिफिकेशन आएगा, वो नोटिफिकेशन मैसेज के साथ यहाँ पर सेव हो जाता है, वो एवरीवन डिलीट करता है तो भी यहाँ पर आपको वो दिखेगा। ये कमाल का फीचर है दोस्तों, इसको ज़रूर ऑन करना। अगले फीचर की बात करने के लिए इस फोन के सेटिंग्स में आकर इसी नोटिफिकेशंस में हम आएंगे और नीचे आएंगे, यहाँ पर नोटिफिकेशंस ऑन लॉक स्क्रीन इस setting में आप आएंगे, डोंट शो एनी नोटिफिकेशंस करेंगे तो लॉक स्क्रीन पर आपको कोई भी ऐप से नोटिफिकेशंस आते हैं तो यहाँ पर नहीं दिखेंगे, आपको डोंट शो ही कर लेना, क्योंकि आप लॉक करके रखते हैं फ़ोन को कहीं भी तो आपको ओटीपी भेजकर आपके अकाउंट्स को कोई भी हैक कर सकता है। लॉक स्क्रीन पर ओटीपी तो दिखेगी ना, मैसेज आपने शो करके रखा है तो, तो उसलिए है ना आप डोंट शो एनी नोटिफिकेशन कर लेना। अगले फीचर के लिए यहाँ पर आपको जो कैमरा में नॉच में जो येलो कलर में लाइटिंग दिख रही है ये कैसे सेट करें आपको मैं बताऊंगा। इसको सेट करने के लिए आपको सबसे पहले एक एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना पड़ेगा। उस एप्लीकेशन की लिंक है इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में, कमेंट पिन है, क्लिक करके डाउनलोड कर लेना। आपने डाउनलोड कर लिया, डाउनलोड करके इसको ओपन करना है, ओपन करके सारे परमिशन देना है। पर जैसे आप परमिशन देते हैं, जैसे आप परमिशंस देते हैं तो आप आएंगे इस स्टेप में, ये ऑफ रहता है, सबसे पहले इसको ऑन कर लेना है। इसके बाद ये कंट्रोलर है, इस कंट्रोलर से आपको अपने कैमरा के पास लेकर जाना है इस रिंग को, और यहाँ से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हैं। और आप इस पर क्लिक करके बाय डिफॉल्ट तो कुछ इस तरह से रहता है। आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करके सिंगल कलर को सेलेक्ट कर लेना है। आपको जो कलर सेट करना है इस पर क्लिक करके प्रीसेट पर क्लिक करके वो कलर को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, और वापस से इस पर क्लिक करके प्रीसेट पर क्लिक करके वही कलर को एक और बार सेलेक्ट कर लेना है। इस तरह से ये सेट हो जाता है। अगले फीचर के लिए आपको आना दोस्तों इस फोन के सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आकर आएंगे नीचे, यहाँ पर आपको आना है ऐप्स में। ऐप्स में हम जैसे आते हैं तो यहाँ पर आपको मिलता है स्क्रीन टाइम। यहाँ पर सुबह से लेकर अभी तक आपने कितने मिनट्स और कितने घंटे फ़ोन को यूज़ किया है ये देख सकते हैं, और पूरे वीक का डेटा भी देख सकते हैं। कमाल का एक और फीचर यहाँ पर नीचे आना है, यहाँ पर आपको सारे एप्लीकेशंस दिखते हैं। कौन से एप्लीकेशन को आप टाइमर के साथ सेट करना चाहते हैं उस एप्लीकेशन को कर सकते हैं। यहाँ पर इस मैसेज इस मैसेज को मैं एक दिन में एक ही घंटा यूज़ करना चाहता हूँ तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक घंटा टाइम यहाँ पर हम सेट करेंगे। तो अभी हम इस मैसेज को एक दिन में एक ही घंटा यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से आप टाइमर भी सेट कर सकते हैं। बैक आने के बाद सी ऑल ऐप्स, मतलब आप कौन से एप्लीकेशन के नोटिफिकेशन को हमेशा के लिए बंद करना चाहते हैं तो यहाँ से वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे नोटिफिकेशन आते हैं, कभी कभी गंदे गंदे नोटिफिकेशन भी आते हैं। एग्जाम्पल इस क्रोम के नोटिफिकेशन को मैं बंद करना चाहता हूँ तो यहाँ पर क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे, नोटिफिकेशन पर हम क्लिक करेंगे। अभी फिलहाल तो ऑफ ही है, यहाँ से ये ऑन रहता है तो यहाँ से इसको ऑफ करना है। जैसे हम ऑफ करते हैं तो इसके नोटिफिकेशंस हमको यहाँ पर नहीं आएंगे। अगले फीचर के लिए आना दोस्तों वापस से और सेटिंग्स में, और आना है इस तरह से नीचे, और नीचे आना है आपको, आना है यहाँ पर सिक्योरिटी में आना है, फाइंड माई डिवाइस में आना है। ये ऑफ है तो इसको भी ऑन कर लेना, आपका स्मार्टफोन गुम जाता है तो बड़े आराम से आप ट्रैक कर पाएंगे अपने स्मार्टफोन को। बैक आते हैं और नीचे आते हैं, आपको प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन में आना है। यहाँ पर पासवर्ड ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर पैटर्न, पिन, पासवर्ड आप जो रखना चाहे रख लेना। यहाँ पर आप जैसे रख कर आएंगे नेक्स्ट स्टेप में, यहाँ पर हाई वगैरह कुछ भी डाल देंगे चलेगा। उसके बाद ऐप इंक्रिप्शन पर आप क्लिक करके यहाँ पर ऐप लॉक सेट कर सकते हैं। एल्बम को मैं सेट कर लेता हूँ और ऐप लॉक टाइम पर क्लिक करके यहाँ पर ये जो बीच वाला setting है ना इसको सेट कर लेना इस पर। तो चलिए जैसे हम एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो ये लॉक पूछता है, वापस से ओपन करते हैं तो भी पूछता है। अगले फीचर के लिए आना है दोस्तों वापस से आपको सेटिंग्स में और इसी सिक्योरिटी setting में आकर और इसी नीचे प्राइवेसी एंड ऐप इंक्रिप्शन में आना है। उसके बाद यहाँ से इसको अनलॉक करना है। ऐप हाइडिंग मतलब यहाँ से आप एप्लीकेशंस को हाइड करके रखना चाहे एप्लीकेशंस को हाइड करके भी रख सकते हैं। अमेजोन को यहाँ पर हाइड कर लेता हूँ, ओके पर क्लिक करता हूँ। तो अभी यहाँ पर हम अमेजोन ढूंढेंगे, हमको नहीं मिलेगा, ये देख सकते हैं नहीं मिल रहा। वापस से उसी setting में जाकर इसको ऑफ करेंगे तो वो निकल कर आता है। अगली फीचर के लिए आना है दोस्तों आपको इस फोन के सेटिंग्स में और नीचे आना है। आपको यहाँ पर मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन, आपको इस setting में आना है। यहाँ पर है वाइब्रेट फॉर इनकमिंग कॉल्स, मतलब ये नेवर होता है, आपको ऑलवेज वाइब्रेट पर इसको सेट कर लेना है। अभी आपको कॉल आता है तो रिंगटोन के साथ में वाइब्रेट भी होता है आपका स्मार्टफोन। और भी आते हैं सेटिंग्स में आने के बाद और आना है इस तरह से नीचे और नीचे आना है शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी में आना है और यहाँ पर है क्विक एक्शन। क्विक एक्शन में आकर अब मान लो आप जैसे लॉक करके रखते हैं फोन को तो वॉल्यूम माइनस बटन के ऊपर हम लॉन्ग प्रेस करते हैं तो फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। वापस एक और बार प्रेस करते हैं लॉन्ग प्रेस तो फ्लैश लाइट ऑफ हो जाती है। हम ओपन ऐप पर क्लिक करके कोई भी एक एप्लीकेशन को हम सेलेक्ट भी कर सकते हैं। जीमेल को मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे मैं लॉक करता हूँ तो वॉल्यूम माइनस बटन के ऊपर हम लॉन्ग प्रेस करते हैं तो ये जीमेल एप्लीकेशन ओपन हो जाता है डायरेक्ट। अगले फीचर के लिए आएंगे दोस्तों हम वापस से इस तरह से सेटिंग्स में और नीचे आएंगे शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी में हम आएंगे और नीचे आएंगे ईजी टच में हम आएंगे। यहाँ से इसको ऑन करेंगे और इस तरह से एक फीचर निकल कर आता है। इसमें स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, कैलकुलेटर यूज़ कर सकते हैं, स्क्रीन रिकॉर्डिंग और फ्लैश लाइट को ऑन ऑफ कर सकते हैं, एप्लीकेशन को स्कैन कर सकते हैं और इसके अलावा इसके स्क्रीन को भी आप यहाँ पर चेंज कर सकते हैं, जो स्क्रीन आपको अच्छा लगता है। ये देख लीजिए अभी इस स्टाइल में आ चुका है, ये आप कर लेना चाहे कर लेना। और डबल टैप इसके ऊपर हम करेंगे तो क्या आना चाहिए, स्क्रीनशॉट। तो यहाँ पर स्क्रीनशॉट सेट कर लेता हूँ। अभी इसके ऊपर हम डबल टैप करेंगे तो स्क्रीनशॉट लग जाता है। और एक, एक बार इसके ऊपर लॉन्ग प्रेस करने के बाद क्या आना चाहिए, यहाँ पर लॉक होना चाहिए, तो यहाँ पर ठीक है, इसके ऊपर हम लॉन्ग प्रेस करेंगे तो लॉक हो जाएगा। ये आप यहाँ पर कर सकते हैं। अगले फीचर के लिए आएंगे दोस्तों वापस से हम सेटिंग्स में और आएंगे इस तरह से नीचे आपको शॉर्टकट्स एंड एक्सेसिबिलिटी setting में आना है और नीचे आना है। यहाँ पर face beauty for video call, यहाँ से हम इसको ऑन करेंगे तो आप वीडियो कॉल करते हैं तो आपका फेस ब्यूटी दिखेगा, खूबसूरत दिखेगा। आता हूँ एक स्टेप बैक, फ्लैश नोटिफिकेशंस में हम आएंगे, इनकमिंग कॉल्स को हम ऑन करेंगे। अब मान लो आपको कॉल आता है तो जो पीछे फ्लैश लाइट है वो फ्लैश लाइट लगता है। सेटिंग्स में आने के बाद और आपको एकदम नीचे आना है, आपको आना है सिस्टम में। सिस्टम में आने के बाद सिस्टम नेविगेशन में आना है। ये बैक बटन इधर, मेनू बटन इधर लेकर आना चाहते हैं तो यहाँ पर इस पर क्लिक करके बैक बटन को इधर, मेनू बटन को इधर लेकर आ सकते हैं। इसके अलावा पूरे बटन्स को ही आप हाइड करना चाहते हैं तो सिस्टम नेविगेशन में आकर जेस्टर नेविगेशन पर इसको सेट कर लेना, बटन्स हाइड हो जाएंगे। अब बैक इस साइड से और इस साइड से आ सकते हैं। होम बटन ये रहा। रिसेंट टास्क रिमूव करने के लिए नीचे से हम इस तरह से लॉन्ग प्रेस करेंगे तो ये रिसेंट टास्क ओपन होकर आते हैं। इस तरह से आप निकाल सकते हैं, ऑल पर भी इसको निकाल सकते हैं। वैसे आपने देख लिया होगा इसी Vivo T2x 5G smartphone के आपको मैंने बता दिया 60 से ज़्यादा फीचर्स। आपको इनमें कौन सा फीचर अच्छा लगा नीचे कमेंट्स में बता देना। और आप इसी स्मार्टफोन के कैमरा के पूरे सेटिंग्स, कैमरा के पूरे फीचर्स का एक और वीडियो देखना चाहते हैं, दूसरे वीडियो में मैंने बताया है कैमरा के बारे में सारे डिटेल्स में बात किया है। तो उस वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अस्सलाम वालेकुम।